जय श्री राधे। किशोर अवस्था वैसे तो लगभग बारह वर्ष की मानी जाती है पूर्ण किशोर, और ठाकुर जी कितने वर्ष के भी हो जाएं, वो ठाकुर जी भगवान श्री कृष्ण धराधाम पर लगभग 125 वर्ष रहे हैं, लेकिन 125 वर्ष की आयु में भी वो नित्य किशोर ही दिखते हैं। वो बारह वर्ष के ही दिखते हैं। उनके चेहरे पर कभी झुर्रियाँ नहीं पड़ती हैं, वो कभी बुढ़े नहीं होते हैं, कभी उनके हाथ पैर नहीं कांपते हैं, कभी उनकी टांगें कमज़ोर नहीं होती हैं। वो जैसे भी रहते हैं, जितने वर्ष भी रहें, नित्य किशोर, क्योंकि वो सनातन तत्व हैं, वो हमारी तरह नहीं है। हाँ, वो जो बाल लीला करते हैं, छोटे होते हैं, घुटूरवन चलते हैं, ये सब उनकी लीलाएं हैं। ये लीला है, उनका जो मूल स्वरूप है, जो उपास्य स्वरूप है, वो नित्य किशोर का ही है। रही मथुरा में, द्वारिका में या गोकुल में, वो भाव अनुसार पूजा होती है। आयु का कोई विशेष महत्व पूजा में नहीं है। कोई बाल भाव से गोपाल जी की पूजा करते हैं। मथुरा में आ, कृष्ण और कुब्जा, कुब्जा उनकी पत्नी है, कृष्ण और कुब्जा की पूजा होती है, लेकिन रेयरली, एक आध मंदिर है। मथुरा में द्वारकाधीश जी की पूजा होती है, वृंदावन में ब्रजेंद्र नंदन की पूजा होती है। इनमें भाव का फर्क है। वृंदावन में जो पूजा होती है राधा कृष्ण की, वो माधुर्य भाव की पूजा होती है। द्वारकाधीश की जो पूजा होती है मथुरा में, वो ऐश्वर्य भाव की पूजा होती है, क्योंकि वहाँ ठाकुर ने अपना ऐश्वर्य दिखाया। कितने लोगों को मारा, जरासंध को मारा, कंस को मारा, ऐश्वर्य दिखाया, ऐश्वर्य की पूजा होती है। ऐसे ही द्वारकाधीश में वो महाराजा धीराज हैं, तो वहाँ महाराजा धीराज के रूप में एक हज़ार आठ रानियाँ हैं, सोलह हज़ार एक सौ आठ रानियाँ हैं उनकी, तो उनकी वहाँ ऐश्वर्य भाव में पूजा होती है। भाव का अंतर है, आयु का कोई विशेष बात नहीं है। आयु तो सदैव उनकी वो बारह वर्ष के से ही दिखते हैं, किशोर दिखते हैं, युवक दिखते हैं। और बाकी हर व्यक्ति को, कंस को देखो काल की तरह से दिखे, नंद बाबा आदि को बालक की तरह से दिखे, मथुरा की रमणियों को वो बहुत सुंदर आकर्षक युवक से दिखे। इस प्रकार से वो भाव जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, ऐसा रहता है। और भाव गुरुदेव प्रदत्त होता है दीक्षा लेते समय अथवा किसी भी शिक्षा गुरु, श्रमण गुरु के आश्रय के समय गुरुदेव भाव देते हैं कि तुम बाल भाव से पूजा करो, तुम माधुर्य भाव से पूजा करो, तुम ऐश्वर्य भाव से पूजा करो। और पूजा उपासना से ही उनके चरणों की सेवा या धाम की प्राप्ति या अंत में जो प्राप्त होना होता है वो भाव से ही प्राप्त होता है। वो तो सर्वशिरोमणि है, उनके अंदर तो बाल भाव से पूजा करोगे तो बाल भाव से कर देंगे, माधुर्य से करोगे माधुर्य की सेवा दे देंगे, ऐश्वर्य से करोगे ऐश्वर्य की सेवा दे देंगे, ऐश्वर्य धाम दे देंगे आपको। तो वो तो सर, अ, म, पूर्ण है, संपूर्ण है। तो इसलिए आयु का कोई विशेष महत्व नहीं है, भाव का महत्व है। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरि बोल हरि बोल हरि बोल।